Thermal properties of matter में हमने अभी तक जितना भी पढ़ा उसमें एक चीज़ तो क्लियर हो चुकी है कि water बहुत स्पेशल है। क्यों स्पेशल है? पहली चीज़, water की जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा है। आप कॉपर से कंपेयर कर लो, एल्यूमिनियम से कंपेयर कर लो, बहुत ज़्यादा है। दूसरी चीज़ जो हमने देखी कि water की लेटेंट heat की जो होती है इवेपोरेशन वाली, वो भी बहुत ज़्यादा है। तो इन दोनों ही चीज़ों का यूज़ करके हम water को coolant बनाते हैं। coolant भी बनाते हैं, उससे बहुत तरीके से कूलिंग भी करवाई जाती है। तो देखो हमारे पास दो तरीके के यूज़ केस होते हैं। एक तो है हमारा air cooler. Air cooler कौन सा होता है, है ना, आपने देखा होगा इस तरीके से हमारे पास गर्मियों में जो हम कूलर चलाते हैं, यहाँ पर पानी के पैड्स इस तरीके से पानी गिरता रहता है, पानी गिर रहा है और यहाँ से ड्राई एयर आ रही है। इस तरीके से ड्राई एयर का आना ज़रूरी है। ड्राई एयर, एयर अगर वेट होगी तो ये काम नहीं करेगा। हम देखते हैं मानसून में कूलर्स उतने अच्छे तरीके से ठंडा नहीं कर पाते। अब ड्राई एयर आ रही है, यहाँ पे पानी गिर रहा है, फव्वारा जैसा चल रहा है, पानी के मॉलिक्यूल्स उसका सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं हम पानी का, वो पैड्स लगा कर, तो वो इवेपोरेट होना चाहेंगे क्योंकि इस ड्राई एयर की कुछ कैपेसिटी है कि वो यार पानी को ले ले, है ना। तो पानी इवेपोरेट होता है यहाँ पे, फोर्स्ड इवेपोरेशन हो रहा है, इवेपोरेट हो रहा है तो कहीं से तो वो एनर्जी लेगा। तो वो एनर्जी कहाँ से लेता है? यहाँ पर नीचे बहुत सारा पानी भरा है, वो खुद भी तो पानी है, अपने ही पानी में से थोड़ा सा पानी इवेपोरेट हो जाता है, बाकी पानी ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पर हमें अब मॉइस्ट एयर मिलेगी, है ना। मॉइस्ट एयर क्यों मिली? क्योंकि इस ड्राई एयर ने यहाँ से पानी ऐड कर लिया, तो वो मॉइस्ट एयर है, प्लस वो उसका टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, है ना, तो ये कोल्ड हो जाएगी, कोल्ड मॉइस्ट एयर हमें देखने को मिलती है। इस तरीके से हमारा कूलर काम करता है। दूसरी चीज़, हम water को यूज़ करते हैं coolant की तरह। इसका मतलब क्या है? coolant का काम क्या होता है? आप कार्स में देखोगे तो coolant क्या काम करता है। आप बड़ी बड़ी H V A C industries जहाँ पे ए सी लगाने होते हैं बड़ी बड़ी बिल्डिंग में, तो उस केस में हम क्या करते हैं, हमारे पास यहाँ पर एक heat engine है। Heat engine, heat engine का काम होता है एक जगह से वो heat को लेता है, दूसरी तरफ फेंक देता है। इसके अंदर रेफ्रिजरेंट काम करता है। और हमारे पास जो बिल्डिंग है वो यहाँ कहीं पर है, बिल्डिंग के पास में नहीं लगाया जा सकता इसको। मान लो तीन चार बिल्डिंग्स को ठंडा करना है तो उन सभी के बीचों बीच में इसको लगा देंगे। अब यहाँ से heat को यहाँ तक कैसे लाया जाए, तो यहाँ पर एक सेकेंडरी पाइपलाइन बिछाई जाती है इस तरीके से, और उसमें होता है हमारे पास water, है ना। यहाँ पर water इस तरीके से फ्लो करेगा। Water क्यों करेगा? क्योंकि यहाँ से water जाएगा और यहाँ पर उसका टेम्परेचर कम कर दिया जाएगा water का। यहाँ पर water का टेम्परेचर कम कैसे होगा? यहाँ से एनर्जी लेकर के बाहर फेंक देगा heat engine. अब यहाँ से ठंडा water अंदर जाता है और यहाँ पर से इस कमरे की गर्मी को वो अपने अंदर ले लेता है और फिर यहाँ पर से गर्म होकर के इस तरफ जाता है। तो इसको हम बना भी देते हैं, ये है हमारा हॉट water, ये है कोल्ड water.
और यहाँ से heat एनर्जी इसमें कमरे की एनर्जी इसने ले ली और यहाँ पे बाहर उसने रिजेक्ट करवा दी। तो इसमें पानी का यूज़ क्यों किया? देखो यहाँ पर जो heat टेम्परेचर बढ़ाने के लिए यूज़ हो रही है ना, यहाँ पे कौन सी यूज़ हो रही है, Q is equal to M S delta T. अगर S की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी तो डेल्टा टी की वैल्यू कम हो जाएगी सेम अमाउंट ऑफ heat के लिए। तो यहाँ पर हायर स्पेसिफिक heat कैपेसिटी वाला लिक्विड यूज़ करना होता है और water सस्ता भी है, फ्रीली अवेलेबल है इतना सारा, और उसकी स्पेसिफिक heat कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा है, तो ये बहुत काम की चीज़ हो जाती है। दूसरी चीज़ यहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, यहाँ पर हम लेटेंट heat ऑफ हमारी वेपराइजेशन जो होती है 540 किलो कैल पर केजी, हम यहाँ पर ये यूज़ करते हैं। तो दोनों अलग अलग प्रॉपर्टी है, एक स्पेसिफिक heat कैपेसिटी है, दूसरी हमारी लेटेंट heat है, दोनों का यूज़ करके हम अलग अलग तरीके की कूलिंग में देखते हैं। इसी का और एक इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा कि हमारे पास मान लो यहाँ पर है सी और यहाँ पर हमारे पास है मान लो लैंड। अब लैंड पे हमारे पास सैंड होगी, <laughs> एयर होगी यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें। इन सबकी स्पेसिफिक heat कैपेसिटी पानी के मुकाबले बहुत कम होती है। तो सन की जो रेज आ रही हैं वो तो दोनों ही जगह बराबर आ रही हैं। यहाँ पर सेम एनर्जी आई है, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा राइज हो जाएगा, यहाँ पर टेम्परेचर उतना ज़्यादा राइज नहीं होता है। तो इसीलिए गर्मियों में आप देखोगे कि समुद्र के किनारे या गर्मी या सर्दी कभी भी देखोगे आप, यहाँ पर टेम्परेचर में उतना ज़्यादा चेंज नहीं होता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है, राइट। तो आप देखोगे गर्मियाँ हैं यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाएगी, लेकिन इधर से आने वाली हवा ठंडी होगी। ठंडी क्यों होगी? क्योंकि समुद्र का टेम्परेचर उतना ज़्यादा राइज नहीं हो पाए। और इसी का उल्टा इफेक्ट देखने को मिलता है कि लैंड बहुत जल्दी ठंडी भी होती है। तो आप डेजर्ट एरिया में जाओगे, वहाँ पर रेत जो होती है वो गर्मी दोपहर में बहुत ज़्यादा गर्म भी होगी, रात को उतनी ही ठंडी भी होती है। वहाँ पर डेल्टा टी दिन में बहुत ज़्यादा होता है। कोस्टल एरियाज़ में आप देखोगे कि ना दोपहर में उतनी ज़्यादा गर्मी हो पाती है, ना ही रात में उतनी ज़्यादा ठंडी होती है। टेम्परेचर का डिफरेंस वहाँ पर कम होता है। जबकि सूरज दोनों ही जगह उग रहा था, दोनों ही जगह सेट हो रहा था, वो वाली इनपुट कंडीशन सेम है, आउटपुट दोनों जगह अलग अलग आ रहा है। और एक चीज़ इसका देखने को मिलता है हमारे पास स्टीम बर्न। स्टीम बर्न में क्या होता है, क्योंकि हमारे पास लेटेंट heat बहुत ज़्यादा है, किसकी, पानी की, तो जब हमारे पास स्टीम होती है, मान लो यहाँ पर स्टीम आ रही है, स्टीम क्या करेगी, यहाँ पर टेम्परेचर तो कम है, हंड्रेड डिग्री पे स्टीम थी, यहाँ पे मेरा हाथ है थर्टी सेवन डिग्री पे, तो स्टीम कंडेंस होगी, कंडेंस होगी तो वो बहुत ज़्यादा एनर्जी देगी, एनर्जी देगी तो मेरे हाथ का तुरंत टेम्परेचर बढ़ जाएगा और मैं बहुत ज़्यादा जल जाऊँगा। मेरे ऊपर हंड्रेड डिग्री का water डालोगे तो मैं उतना नहीं जलूँगा, हंड्रेड डिग्री की स्टीम डालोगे तो बहुत सीवियर यहाँ पर बर्निंग हो जाती है, वो प्रॉब्लम हमारे पास होती है। लेकिन उसका भी हम यूज़ कर लेते हैं किस तरीके से। आपने देखा होगा जो कॉफ़ी मशीन, हाँ कॉफ़ी बनाने वाला होता है शादी वगैरह में, तो वो स्टीम का यूज़ करके जल्दी से कॉफ़ी बनाता है, क्योंकि उसे बहुत कम टाइम में बहुत सारी कॉफ़ी बनानी होती है, बहुत सारा दूध उबालना होता है, तो वहाँ पर इस चीज़ का यूज़ कर लिया जाता है। इसको हम कॉफ़ी मशीन्स में।
यूज़ कर लेते हैं। यही कुछ water की प्रॉपर्टीज़ हैं जिसके कारण water हमारे लिए और भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। पानी का कूलेंट्स में और air cooler में इतना सारा यूज़ है, तो फिर एयर कंडीशनर में हम क्या यूज़ करते हैं, उसमें हम पानी को यूज़ क्यों नहीं कर लेते? तो इसके लिए आप crashup चैनल को सब्सक्राइब करो, इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस भी वहाँ पर ज़रूर आएंगे। और इस क्यूआर कोड को स्कैन करो यार, अगर आपको पसंद आया वीडियो तो please support Crashup, please support free education, please donate, ताकि मैं और भी वीडियोज़ ऐसे बना के आपके पास ला पाऊँ।